जय हिंद दोस्तों, आप देख रहे हैं अध्ययन केंद्र और इस वीडियो के माध्यम से अभी हम पढ़ रहे हैं एसपीडी सामान्य अध्ययन का बुक है। आपका एसपीडी सामान्य विज्ञान जो है वो ऑलरेडी कंप्लीट है, फिर हम कोशिश करेंगे कि आपको प्रोवाइड करवा दे वो भी, ठीक ना। तो इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखना। ये मैं पहले जो लेक्चर टेन आया था ना, वो साउंड का थोड़ा मिसमैच था, इसके लिए मैं भी ये वीडियो फिर से बना रहा हूँ। साथ ही किसी वीडियो के रिगार्डिंग कोई भी दिक्कत हो ना तो कमेंट बॉक्स में मेंशन कीजिएगा, तभी वो समस्या सॉल्व हो पाता है। तो कमेंट बॉक्स में दिल खोल के लिखिए जो लिखने का मन है। ओके, तो चलो स्टार्ट करते हैं। अभी हम कृषि और पशुपालन से रिलेटेड जो एक्सरसाइज दिया गया है वो पढ़ेंगे। साथ ही बहुत कमेंट ये आता है कि किस एग्जाम के लिए ये हेल्पफुल है। देखो मेरे भाई, ये रेलवे के लिए सबसे इंपॉर्टेंट है, पर आपके किसी भी एग्जाम में ये हेल्प करेगा। ओके, पर रेलवे के लिए तो मतलब रामबाण ही समझो इसको, काफ़ी इंपॉर्टेंट है एसपीडी का बुक, चाहे एसपीडी का करंट अफेयर का आता हो या फिर साइंस आते हो, जो भी आता हो एसपीडी का बहुत अच्छा बुक आता है। चलो अभी पढ़ते हैं। भारतीय अर्थव्यवस्था का आधार क्या है? कृषि है। भारतीय अर्थव्यवस्था का आधार क्या है? कृषि है, क्योंकि सबसे अधिक लोग जो है ना वो इसी से इसी पे आश्रित है रोजगार को लेके। और क्या है कृषि के अंतर्गत, मतलब प्राइमरी सेक्टर जो है ना वो है कृषि। और कृषि के अंतर्गत जैसे कि मतलब रेशम हो गया, मछली पालन हो गया, और कृषि तो मेनली जो धान गेहूँ होता है वो भी हो गया, तो बहुत सारा आ जाता है कृषि के अंतर्गत। जनगणना दो हज़ार ग्यारह के अनुसार देश का बावन प्रतिशत आबादी जीविका के लिए कृषि पर आश्रित है। दो हज़ार चौदह पंद्रह में जीडीपी में यानी राष्ट्रीय आय में जो कृषि का हिस्सा था वो सत्रह दशमलव छः प्रतिशत था, जो कि पचास इक्यावन में पचपन दशमलव चार प्रतिशत था। यहाँ पे हो सकता है आप चौंक जाओ कि पचास इक्यावन में चौवन था और अभी सत्रह है, तो ये तो गड़बड़ है। नहीं, जीडीपी में कृषि का परसेंटेज जितना कम हो रहा है ना, इसका मतलब है कि हमारा देश उतने अच्छे से तरक्की कर रहा है। क्लियर? तो कभी अगर प्रश्न ये आ जाए कि किसी भी देश का जीडीपी में कृषि का घटता प्रतिशत क्या दिखाता है, मतलब देश विकासशील हो रहा है। ओके, हरित क्रांति का विश्व स्तरीय जन्मदाता नॉर्मन बोरलॉग है। नॉर्मन बोरलॉग अमेरिका के हैं, इन्हें माना जाता है। और भारत के कौन है? स्वामीनाथन। भारत में हरित क्रांति की शुरुआत उन्नीस सौ सड़सठ अड़सठ में स्वामी ये स्वामीनाथन के द्वारा, एस स्वामीनाथन के द्वारा लाया गया था। हरित क्रांति का जनक देश कौन सा है? फिलिस्तीन है, फिलीपींस है। फिलीपींस की राजधानी मनीला है, ठीक ना। हरित क्रांति का जनक देश कौन सा है? फिलीपींस है। भारत में हरित क्रांति सर्वप्रथम पंजाब में आया, जिसके फलस्वरूप गेहूं के उत्पादन में काफ़ी वृद्धि हुई। चावल क्या रहा? स्थिर है। देखो चावल ही बढ़ा पर उतना नहीं बढ़ा जितना गेहूं बढ़ा, गेहूं तो काफ़ी बढ़ा। श्वेत क्रांति दुग्ध उत्पादन में तीव्र वृद्धि हुआ श्वेत क्रांति से, या इसको ऑपरेशन फ्लड भी कहा जाता है, जिसमें दुग्ध उत्पादन में काफ़ी तेजी से वृद्धि हुआ। ये कब आया? उन्नीस सौ सत्तर में आया। उन्नीस सौ सत्तर में आया श्वेत क्रांति या ऑपरेशन फ्लड।
राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड का स्थापना उन्नीस सौ सत्तर में हुआ, जिसका हेडक्वार्टर कहाँ पे? करनाल, हरियाणा में है। करनाल वही है जहाँ की कल्पना चावला है, कल्पना चावला, कल्पना प्रदेश भी कहा जाता है इसको। दुग्ध उत्पादन में भारत का स्थान पहला है, पहला। हम लोग निर्यात नहीं करते हैं, उपभोग कर लेते हैं, हम उसी को पी जाते हैं। ऑपरेशन फ्लड के सूत्रधार अर्थात श्वेत क्रांति के पितामह कौन है? Doctor Verghese Kurien, doctor Verghese Kurien. अच्छा, मैं इस बुक का ना स्पीडी का पूरा मीन्स पूरे स्पीडी बुक का जो पीडीएफ होता है वो डाल दिया हूँ इंस्टाग्राम ग्रुप पे। इंस्टाग्राम ग्रुप मीन्स इंस्टाग्राम अगर आपके मोबाइल में नहीं है डाउनलोड कर लेना, प्ले स्टोर से मिल जाएगा। और वहाँ पे सर्च करोगे अध्ययन केंद्र तो उसको ज्वाइन कर लेना, वहाँ मैं हर वीडियो शेयर करता हूँ और पीडीएफ भी आप भेज दिया करूँगा। कृषि के पितामह कौन है? डॉक्टर वर्गीस कुरियन। विश्व वन्य दिवस मनाते हैं इक्कीस मार्च को, इक्कीस मार्च को। प्रथम कृषि विज्ञान केंद्र उन्नीस सौ चौहत्तर में पुदुचेरी में स्थापित किया गया था, उन्नीस सौ चौहत्तर, ठीक ना। प्रथम कृषि विज्ञान केंद्र। कृषि सॉरी गेहूं में क्रोमोसोम जो होता है उसकी संख्या बयालीस है, ह्यूमन में कितना होता है? छियालीस। रेशम के कीड़ों को कोकून कहा जाता है, रेशम के कीड़े को कोकून कहा जाता है, जो सहतूत की पत्तियों से प्राप्त होता है, सहतूत की भोजन प्राप्त करता है वो। चाय में थीन, कॉफी में कैफीन पाया जाता है। सबसे ज़्यादा प्रोटीन सोयाबीन में होता है। कितना प्रोटीन होता है सोयाबीन में? छियालीस परसेंट, जिसकी उत्पत्ति चीन में हुई है, पर भारत में सबसे अधिक सोयाबीन कहाँ होता है? मध्य प्रदेश। इसीलिए मध्य प्रदेश को सोया प्रदेश कहा जाता है। साथ ही मध्य प्रदेश को टाइगर स्टेट भी कहा जाता है। इसका मतलब ये नहीं कि टाइगर सबसे अधिक मध्य प्रदेश में है, सबसे अधिक टाइगर आपको कर्नाटक में देखने को मिलेगा। एपी कल्चर का संबंध मधुमक्खी से है, जबकि पीसी कल्चर का संबंध मत्स्य पालन से है, और सेरी कल्चर का संबंध किससे है? रेशम उद्योग से है। बीटी कल्चर अंगूर की खेती से है, बीटी कल्चर अंगूर की खेती से। एशियाई सब्जी अनुसंधान केंद्र आपको ताइवान में देखने को मिलेगा, जबकि धान का अंतर्राष्ट्रीय शोध संस्थान फिलीपींस की राजधानी मनीला में देखने को मिलेगा। कुन्नेन सिनकोना की छाल से प्राप्त किया जाता है। ये एक प्रकार का मेडिसिन है जो कि मलेरिया रोगी के लिए उपयोग होता है। तंबाकू की पत्तियों में क्या होता है? निकोटीन पाया जाता है, निकोटीन। आम का वनस्पति नाम मैग्नीफेरा इंडिका है। ओलेरी <coughs> सॉरी ओलेरी कल्चर के अंतर्गत साग सब्जियों का अध्ययन, जबकि सिल्वी कल्चर के अंतर्गत फलों का अध्ययन करते हैं। ओलेरी कल्चर साग सब्जी और सिल्वी कल्चर के अंतर्गत फलों का अध्ययन करते हैं। अग्नि निर्जा रोग सेब से संबंधित है, अग्नि निर्जा रोग सेब से संबंधित है। अंगूर लता टमाटर की प्रजाति है, अंगूर लता टमाटर की प्रजाति है। कल्याण ये पत्तगोभी की उपजाऊ किस्म है। मक्का में पाया जाने वाला प्रोटीन जीन है, मक्का में पाया जाने वाला प्रोटीन क्या है? जीन है। आगे भारत का अन्न भंडार पंजाब को कहा जाता है। याद रखिएगा यहाँ पे क्वेश्चन थोड़ा ट्विस्टेड होता है ये। भारत का अन्न भंडार पंजाब है, लेकिन अगर ये पूछ दे सबसे अधिक चावल कहाँ होता है तो आपका आंसर क्या होगा? वेस्ट बंगाल।
सबसे अधिक गेहूं कहाँ होता है? तो उत्तर प्रदेश। गन्ना कहाँ होता है? तो उत्तर प्रदेश, ठीक ना। लेकिन अन्न भंडार पंजाब। ओके। ब्लास्ट यानी झोंका रोग धान से तथा हरितवाली रोग बाजरा से संबंधित है। पूसा चार सौ चौवालीस बाजरा की, जबकि पंतजी एक सौ चौदह चना की एक प्रजाति है। अच्छा, आप लोग अगर चाहते हो जैसे कि कोई मीन्स एयरफोर्स की तैयारी कर रहे हो या फिर कोई बैंक की तैयारी कर रहे हो या कोई रेलवे की तैयारी कर रहे हो, तो आप लोग चाहते हो कि जो उस पे अवेलेबल है, मतलब जब किसी एयरफोर्स से या किसी स्टेशन मास्टर से आपका कोई इंटरव्यू करवा दे कि तैयारी कैसे करना है, कितना उसका वेतन है, क्या सब, अगर इस टाइप का रिलेटेड देखना चाहते हो वीडियो तो वो भी कमेंट बॉक्स में लिखना, क्योंकि अभी लॉकडाउन के चलते ना बहुत सारे भी मीन्स यहाँ पे गाँव की तरफ आए हुए हैं, तो मैं उन लोगों से आपका मीन्स परिचय करवा दूंगा, वो अपना दे देंगे कि कैसे मैंने स्ट्रेटेजी की, कैसे पढ़ाई की, कौन सा बुक इंपॉर्टेंट है। चाहते हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिख देना। आगे यहाँ पे भारत में गेहूं उत्पादन में अग्रणी तथा सर्वाधिक पशुधन पाया जाने वाला राज्य उत्तर प्रदेश है। उत्तर प्रदेश भारत में सर्वाधिक सिंचाई कुआं और नलकूप में होता है। सर्वाधिक सिंचाई कुआं और नलकूप में होता है। रेड डॉट रोग गन्ना से तथा टीका रोग मूंगफली से संबंधित है। रेड डॉट रोग गन्ना से तथा टीका रोग मूंगफली से संबंधित है। ट्रिटिकेल्स गेहूं जौ का संस्करण है, जबकि पोमेटो आलू टमाटर का संस्करण है। ट्रिटिकेल्स गेहूं जौ का संस्करण है, जबकि पोमेटो आलू टमाटर का संस्करण है। ट्रिटिकेल्स की उत्पत्ति स्वीडन में हुई है। ट्रिटिकेल्स की उत्पत्ति स्वीडन में हुई है। आलू की उत्पत्ति पेरू में हुई है। आलू की उत्पत्ति पेरू में हुई है। गुलाबी कीट कपास से तथा गांधी कीट धान से संबंधित है। गुलाबी कीट कपास से तथा गांधी कीट धान से संबंधित है। गन्ना का लाल सड़न रोग फफूंदी के कारण, जबकि मटर का मार्स रोग मैंगनीज की कमी के कारण होता है। अंत्योदय कार्यक्रम की शुरुआत उन्नीस सौ अठहत्तर में राजस्थान में हुआ था। अंत्योदय कार्यक्रम उन्नीस सौ अठहत्तर, चौवालीसवां संविधान संशोधन जब हो रहा था उसी टाइम राजस्थान में हो गया था। कपास की खेती के लिए काली मिट्टी सर्वाधिक उपयुक्त है। काली मिट्टी को ही रंगून मिट्टी कहा जाता है, जिसमें रेशम पौधे सॉरी रेशे पौधे फल से प्राप्ति होती है। रेशा जो होता है ना वो फल से प्राप्त होता है। सर्वप्रथम कपास का संकर बीज तैयार करने वाला देश भारत है। कपास का संकर बीज भारत ने तैयार किया था। वंची टॉप रोग केला से, जबकि रस्ट रोग गेहूं से संबंधित है। चावल का पॉलिश करने से विटामिन बी वन यानी थायमीन उसका नष्ट हो जाता है। गर्म करने से विटामिन सी यानी एस्कॉर्बिक एसिड खत्म होता है, एसिडिक एसिड। धान का प्रसिद्ध खेरा रोग जस्ता की कमी से होता है। धान का प्रसिद्ध खेरा रोग जस्ता की कमी से होता है। देश में गाय की बत्तीस तथा भैंस की सात और बकरियों की इक्कीस प्रजाति पाई जाती है। दूध का रंग सफ़ेद जो होता है केसिन के कारण, जबकि घी और दूध का रंग पीला जो होता है वो केरोटीन के कारण होता है। दूध और घी का पीला रंग केरोटीन और जो सफ़ेद रंग होता है वो केसिन के कारण।
लाल क्रांति का संबंध मांस उत्पादन से, टमाटर भी होता है इंक्लूड इसमें, टमाटर। पीली क्रांति का संबंध तिलहन उत्पादन से, तिलहन। एंथ्रेक्स रोग गाय तथा भैंस में होता है। एंथ्रेक्स रोग गाय तथा भैंस में होता है। मुर्गियों की सबसे भयंकर बीमारी रानीखेत है। मुर्गियों की सबसे भयंकर बीमारी क्या है? रानीखेत है, जो कि वायरस से होता है। भारतीय गायों को टीकअप कौ, जबकि बकरी को गरीबों की गाय कहा जाता है। टीकअप कौ कहने का मेन रीजन यह है कि यहाँ की गायें जो होती है ना, दूध कम देती है, ठीक ना, मतलब चाय बनाने लायक ही दूध देती है। कृत्रिम गर्भाधान के लिए बैल के वीर्य को द्रव नाइट्रोजन में रखा जाता है। देखो शरीर का कोई भी ऑर्गेनाइन है ना, ऑर्गेन मीन्स ब्लड भी, उसको भी हम लैब में कहाँ रखते हैं? लिक्विड नाइट्रोजन में रखते हैं। तो एक सीधा कंसेप्ट रखो, चाहे इसमें बैल का वीर्य हो, मीन्स आदमी का ब्लड हो या किडनी हो, जो भी रखेगा ना, लिक्विफाइड नाइट्रोजन में ही रखेगा। कृत्रिम पशु चिकित्सा संस्थान उत्तर प्रदेश के इज्जत नगर में बरेली में है। इज्जत नगर बरेली पशु चिकित्सा अनुसंधान संस्थान। हार्टिकल्चर बागवानी से संबंधित है। भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान की स्थापना उन्नीस सौ पाँच में बिहार के पूसा में हुआ था। सर्वाधिक वसा रेडियर में दूध में पाया जाता है। सर्वाधिक वसा रेंडियर के दूध में पाया जाता है। चिपको आंदोलन के प्रणेता सुंदरलाल बहुगुणा थे, जिसकी शुरुआत उन्नीस सौ तिहत्तर में उत्तराखंड के चमोली जिला में हुआ था। सर्वाधिक भेड़ें ऑस्ट्रेलिया में पाई जाती है। सबसे अधिक भेड़ ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है। गेहूं का वनस्पतिक नाम ट्रिटिकम एस्टिवम है, ट्रिटिकम एस्टिवम। भैंस का वैज्ञानिक नाम बुबेलस है, बुबेलस। गाय का वैज्ञानिक नाम बोस इंडिकस है। गाय का वैज्ञानिक नाम बोस इंडिकस। पशुपालन एवं दुग्ध विज्ञान का स्थापना एक फरवरी उन्नीस सौ इक्यानवे में हुआ था। उन्नीस सौ इक्यानवे में भारत में सर्वाधिक दूध देने वाली बकरी बरबरी है तथा भैंस में कौन सा मुर्रा, गाय में आपका साहिवाल है, साहिवाल। भैंस का वैज्ञानिक नाम ओबिस एडीज है। मेरिनो भेड़ की प्रजाति है जो कि ऑस्ट्रेलिया में आपको देखने को मिलेगा। सुअर का मांस पोर्क कहलाता है, pork, P O R K, pork. Bharat का या भारत में सर्वप्रथम कृत्रिम गर्भाधान उन्नीस सौ बयालीस के इज्जत नगर बरेली उत्तर प्रदेश में, जब ये पशु चिकित्सा केंद्र मीन्स संस्थान है, वहाँ पे हुआ था। केंद्रीय भैंस अनुसंधान संस्थान हिसार हरियाणा में, जबकि केंद्रीय बकरी अनुसंधान मखदूम उत्तर प्रदेश में देखने को मिलेगा। फसल बीमा योजना भारत में एक अप्रैल उन्नीस सौ पचासी को लागू हुआ था। बेर को गरीबों का मेवा कहा जाता है। फलों का राजा आम तथा रानी लीची को कहा जाता है। मसालों का राजा इलायची को कहते हैं, जबकि दलहन का राजा चना और रानी मटर को कहते हैं। डॉक्टर वी पी पॉल को भारत में गुलाब का पिता कहा जाता है। रजत क्रांति अंडा उत्पादन से तथा भूरी क्रांति उर्वरक से, खाद से संबंधित है। बादामी क्रांति मसाला से तथा कृषि क्रांति पेट्रोलियम से संबंधित है।
गुलाबी क्रांति का संबंध झींगा पालन से तथा गोल क्रांति का संबंध आलू उत्पादन से है। नींबू तथा आम का लिटिल लीफ रोग क्रमशः कॉपर और जस्ता, मीन्स नींबू में कॉपर और आम में जस्ता की कमी के कारण लिटिल लीफ रोग होता है। कृषि मसालों एवं मृदा प्रबंधकों का अध्ययन शल्य विज्ञान कहलाता है, शल्य विज्ञान। आलू का कंद तने का रूपांतरित रूप है, आलू का कंद तने का रूपांतरित रूप है। भारतीय गन्ना शोध संस्थान कोयम्बटूर में है, कोयम्बटूर। भारतीय आलू शोध संस्थान शिमला, भारतीय आलू शोध संस्थान शिमला। केंद्रीय चावल शोध संस्थान कटक ओडिशा का है तथा केंद्रीय तंबाकू शोध संस्थान राजमुंद्री आंध्र प्रदेश में है, आंध्र प्रदेश। भारतीय दलहन अनुसंधान संस्थान कानपुर में है। भारत का बगीचा बेंगलुरु को तथा बगीचों का शहर कपूरथला को कहा जाता है। भारतीय और फूलों की डाली किसे कहा जाता है? उत्तराखंड को। भारतीय राज्य आंध्र प्रदेश, चावल का कटोरा छत्तीसगढ़, सॉरी फिर से रिपीट कर लो, आंध्र प्रदेश को चावल का कटोरा और धान की डलिया छत्तीसगढ़ को कहा जाता है। चीनी का कटोरा उत्तर प्रदेश, क्योंकि गन्ना का सबसे अधिक उत्पादन कहाँ होता है? उत्तर प्रदेश में ही होता है। केसर की उत्पादन करने में एकमात्र राज्य जम्मू कश्मीर। भैंसों का गर्भाधान तीन सौ दस दिन का, बकरी का एक सौ पचास दिन का और ऊंट का तीन सौ पैंसठ से चार सौ दिनों का। केसर का उत्पादन करने वाला एकमात्र भारतीय राज्य कौन सा है? जम्मू कश्मीर है। केचुआ किसान का मित्र तथा प्रकृति का हलवाहा कहा जाता है इसको, केचुआ को। वनों के संरक्षण एवं संवर्धन से संबंधित क्रिया सिल्वीकल्चर कहलाता है, सिल्वीकल्चर, वनों के संरक्षण और संवर्धन। भारतीय लाख या लाह अनुसंधान कहाँ पे? रांची में, नामकुम रांची। बकरी का चेंगू एवं चेंगथांगी नस्ल परसिमन ऊन का होता है, मीन्स उन जो परसिमन ऊन प्राप्त होता है वो बकरी के चेंगू प्रजाति से होता है या चेंगथांगी से। रबर एक नकदी फसल है। नारियल एक रेशेदार फल है। कृष्णा और गोदावरी नदियों का डेल्टा क्षेत्र भारत के चावल का कटोरा कहा जाता है। याद रखिएगा, जो बे ऑफ बंगाल में नदी गिरेगी वही डेल्टा बनाएगी, जो अरेबियन सी में गिरेगा वो डेल्टा नहीं बनाएगा, जैसे कि नर्मदा और तापी, वो एस्चुरी बनाएगा। मक्का को अनाज की रानी कहा जाता है। सबसे पुराना फल खजूर है। मक्का का सबसे अधिक उत्पादन यू एस ए में होता है, संयुक्त राज्य अमेरिका में। जर की वायु का दबाव मैनोमीटर से मापते हैं, मैनोमीटर से। नासिक को अंगूर का बगीचा कहा जाता है। मसूलों का बगीचा, मसालों का बगीचा केरल को। राष्ट्रीय कृषि अनुसंधान संस्थान न्यू दिल्ली में है। विश्व में धान का प्रथम बौनी किस्म I R eight है, I R eight जो हाइब्रिड किस्म होता है ना वो I R eight है। राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक यानी नाबार्ड का स्थापना बारह जुलाई उन्नीस सौ बेरासी को हुआ था। शिवरामन समिति का संबंध नाबार्ड से है। मशरूम एक फंजाई है, फंगस है, कवक है। सिल्क का सबसे बड़ा उत्पादक देश चीन है, सिल्क का। बच्चों वाली गाय को हम डैम कहते हैं, डैम। बकरी का वैज्ञानिक नाम कैप्रा हिरकस है, कैप्रा हिरकस बकरी का बोटनिकल नेम। मछलियों में होने वाला सफेद रोग प्रोटोजोआ के कारण होता है, प्रोटोजोआ के कारण। मादा में बच्चे पैदा होने के बाद का पहला दूध का स्राव सेक्रेशन यानी खीस कहलाता है, खीस।
दूध की शुद्धता लैक्टोमीटर से मापी जाती है। दूध की शुद्धता लैक्टोमीटर से मापी जाती है। दूध में वसा मापक हेतु गड़बड़ विधि का प्रयोग होता है। गड़बड़ विधि। दूध का पी एच सिक्स पॉइंट फोर से सिक्स पॉइंट सिक्स होता है। दूध से दही बनाने के लिए जमने के रूप में हम लैक्टोफिलस एसिडोफिलस का प्रयोग होता है। आपको लैक्टोबैसिलस याद रखो, आपके ऑप्शन में वही आएगा। पाश्चुरीकरण का तात्पर्य है कि, अच्छा यहाँ पे कुछ और लिखा है, मीन्स महत्ता पोषम क्रीम लेयर के बिना प्रभाव पड़े उससे जीवाणु को मार देना। इसके लिए हम क्या करते हैं, बासठ डिग्री टेम्परेचर पे बीस मिनट तक रखते हैं, जिससे वह पाश्चुरीकृत हो जाता है। मोती मोलस्क समुदाय के पिंक डेटा जंतु के निकाले जाते हैं। शंख सामान्यतः कैल्शियम कार्बोनेट का बना होता है। मुर्गी का वैज्ञानिक नाम गैलस डोमेस्टिकस है। कोको देने वाला पौधा कौन सा है? थियोबोर्मा केकेओ। कृत्रिम रेयॉन सिल्क कहलाता है। कृत्रिम रेयॉन सिल्क कहलाता है। गेहूं में vitamin B one, vitamin B two, B six पाया जाता है। आलू एक प्रकार का तना है। आलू एक प्रकार का तना है। आलू, ये फिर लहसुन, प्याज, हल्दी, ये सब क्या है? तना है। कैल्शियम अमोनियम नाइट्रेट उदासीन उर्वरक है, जिसमें सोना खाद कहते हैं। सोना खाद कहते हैं कैल्शियम अमोनियम नाइट्रेट को। नारियल का वनस्पतिक नाम कोकस न्यूसीफेरा है। पौधे की वृद्धि के लिए सोलह आवश्यक तत्वों की आवश्यकता होती है। मुर्रा, मोहसाना, सूरती, जफराबादी ये सब भैंस की अधिक दूध देने वाली नस्ल है। मिट्टी की उर्वरता बनाए रखने के लिए फसल चक्र पद्धति अपनाई जाती है। फसल चक्र क्या होता है कि जैसे धान के बाद कोई दलहन हो जाएगा, फिर वो चावल मीन्स गेहूं उपजाया जाएगा, यही वो फसल चक्र। पौधे के पत्तों के पृष्ठ पर पाए जाने वाला लघु छिद्रों को रंध्र यानी स्टोमाटा कहा जाता है। स्टोमाटा, स्टोमाटा और क्लोरोफिल दोनों अलग अलग होता है। क्लोरोफिल तो मैच नहीं कर दोनों को एक ही में। बिना बीज के फलों को विकसित करने के लिए टिश्यू कल्चर कहलाता है। बिना बीज का अगर फसल उगाएंगे, फल उगाएंगे, मीन्स बिना बीज के फलों के विकसित करने के तरीके को हम क्या कहते हैं? Tissue culture. कीटों का अध्ययन कीट विज्ञान यानी एंटोमोलॉजी कहलाता है। अमरबेल मीन्स कुस्कुटा पूर्ण तना परजीवी है। कुस्कुटा या अमरबेल पूर्ण तना परजीवी है। मकड़ियों का अध्ययन एरिनोलॉजी कहलाता है। वृक्ष संवर्धन के अंतर्गत वृक्षों एवं वनस्पतियों की खेती का अध्ययन किया जाता है। फलों के मीठे स्वाद का मुख्य कारण उसमें मौजूद फ्रुक्टोज है। फ्रुक्टोज। चाय का लाल किट यानी रेड रस्ट ऑफ टी हरी शैवाल है। हरी शैवाल का नाम क्या है? सेफेल्यूरस स्पीसीज। हल्दी पौधे के तने से प्राप्त होता है, कंदमूल कहा जाता है इसको। कपास पौधे के बीज से प्राप्त होता है, कपास पौधे के बीज से। जूट पौधे के तने से। आलू रूपांतरित तना का उदाहरण है, आलू रूपांतरित तना का उदाहरण है। जीव जातियों के नामकरण व वर्गीकरण का अध्ययन टैक्सोनॉमी कहलाता है, टैक्सोनॉमी। भारत में केंद्रीय औषधि शोध संस्थान लखनऊ में स्थित है, लखनऊ। मिट्टी में नाइट्रोजन की कमी पूर्ति करने के लिए चना बोने की प्राथमिकता दी जाती है। चना मतलब कोई भी दलहन फसल अगर बोएगा ना तो वो क्या होता है, नाइट्रोजन उसको उपलब्ध करवाता है। राइजोबियम जीवाणु का नाम है। स्तनधारियों में सबसे बड़ी आंख घोड़ा का होता है। घोड़ा नहीं हो तो आपका आंसर क्या हो जाना चाहिए? ऑस्ट्रिच। ऑस्ट्रिच भी नहीं हो तो आपका आंसर क्या हो जाना चाहिए?
हालांकि ऑस्ट्रिच स्तनधारी नहीं है पर बड़ा आंख होता है उसका। हिरन, डियर, ठीक है ना, उसका भी आंख बड़ा होता है। सभी स्थलीय जानवरों में, स्थलीय जानवरों में सबसे बड़ा आंख किसका होता है? ऑस्ट्रिच का। शुतुरमुर्ग जिसे कहते हैं ना, वही है ऑस्ट्रिच। और बीके ऑर्बिका एवं रोबस्टा कॉफी की किस्म है। मच्छरों की समूह को स्वार्म कहा जाता है। सबसे पहला क्लोड स्तनधारी डॉली है, डॉली। वृक्षों की मृत काष्ठ को हद काष्ठ कहा जाता है, हद काष्ठ। बीजों का अध्ययन स्पर्मोलॉजी कहलाता है। बीजों के अध्ययन को हम स्पर्मोलॉजी कहते हैं। शैवाल के खाद्य पदार्थ स्टार्च के रूप में उपस्थित होता है। लौंग का हम पुष्प कलिका से प्राप्त होता है, उसी वही वही पार्ट खाते हैं। भेड़ का गर्भाधान एक सौ पचास दिन का होता है, अभी पढ़े थे। बकरी का भी यही होता है। मुर्गी के अंडे में प्रोटीन बारह प्रतिशत होता है। मुर्गी के अंडे में प्रोटीन कितना होता है? बारह प्रतिशत। सारंग, मूंगा, खेरा ये सब भारत में पाई जाने वाली मधुमक्खी की प्रजाति है, ये नस्ल है। गायों की सबसे भारी नस्ल कांकरेज है, कांकरेज। सानेन नस्ल की बकरी को विश्व की दूध की रानी कही जाती है, सानेन नस्ल की। देश का प्रथम केंद्रीय कृषि विश्वविद्यालय का स्थापना उन्नीस सौ तिरानवे में इम्फाल में हुआ था, इम्फाल। राष्ट्रीय जल नीति उन्नीस सौ सतासी में शुरू हुआ, लागू हुआ। राष्ट्रीय कृषि वानिकी अनुसंधान केंद्र झांसी उत्तर प्रदेश में स्थित है। ग्वालियर मध्य प्रदेश में है, लेकिन झांसी कहाँ है? उत्तर प्रदेश में। नींबू में डाई बैंक और लिटिल लीफ रोग कॉपर तत्व की कमी से होता है, कॉपर। और आम में जिंक से। सबसे अच्छा मांस उत्पादन करने वाला सुअर जो है टोमवर्थ है। बकरी की एंग्लो न्यूबियन नस्ल की जर्सी भी कही जाती है। मछलियाँ पिसीज वर्ग में आती है, मछलियाँ पिसीज वर्ग में आती है। केंद्रीय वन अनुसंधान संस्थान देहरादून में है। फलों का अध्ययन एंथोलॉजी कहलाता है। पौधे में रेखीय वृद्धि दर को अलेक्सोमीटर से मापा जाता है। वृद्धि दर को एज हम मापते हैं एनुअल रिंग से, ब्लाइडिंग से। सर्वप्रथम कृत्रिम गर्भाधान भारत में उन्नीस सौ बयालीस में प्रारंभ किया गया था। कहाँ हुआ था सबसे पहला? तो वो लखनऊ मीन्स वहाँ पे जो बरेली में जो है ना पशु मीन्स वो संस्थान, वहाँ पे उत्तर प्रदेश बरेली में। दूध के पाश्चुराइजेशन का खोज कौन किया था? लुई पास्चर। क्या था कि बासठ डिग्री टेम्परेचर पे बीस मिनट रखोगे तो वो क्या हो जाएगा? पाश्चुरीकृत हो जाएगा, सारा जीवाणु मर जाएगा। भैंस में दूध की वसा की मात्रा सात दशमलव दो प्रतिशत होती है। मोनोकल्चर अन्न उत्पादन से संबंधित है, मोनोकल्चर। कपास, जूट, पटसन रेशेदार फसलें हैं। हरियाली योजना जल प्रबंधन से संबंधित है। वरुणा योजना कृत्रिम वर्षा से संबंधित है, वरुणा योजना। आलू, गन्ना, कपास, तंबाकू नकदी फसल है। आलू, गन्ना, कपास, तंबाकू ये सब क्या है? नकदी फसल है। कृत्रिम रूप से कच्चे फलों को पकाने के लिए हम एसिटिलीन गैस का प्रयोग करते हैं। एसिटिलीन काफी इंपॉर्टेंट है। दालचीनी पौधे के छाल से प्राप्त होता है, दालचीनी। समुद्र के किनारे पाई जाने वाली वनस्पति मैनग्रोव कहलाती है, मैनग्रोव। वनस्पति जगत का सबसे बड़ा समूह कौन सा है? थेलोफाइटा, थेलोफाइटा। समुद्री शैवाल में अल्जेनिक अम्ल पाया जाता है, अल्जेनिक एसिड।
जया, पद्मा, सोना व मधु धान की प्रजाति है। जया, पद्मा, सोना व मधु धान की प्रजाति है। भारत में बहुत बड़े पैमाने पर उगाई जाने वाली तिलहन फसल मूंगफली है। मूंगफली। जूट को प्रायः गोल्डन फाइबर कहा जाता है। जूट को प्रायः गोल्डन फाइबर कहा जाता है। गेहूं उत्पादन के लिए सर्वाधिक उपयुक्त मिट्टी जलोढ़ मिट्टी है। जलोढ़ मिट्टी। धान की खेती प्रतिरोपित बुआई द्वारा होता है। प्रतिरोपित बुआई द्वारा होता है धान की खेती, मीन्स दो बार उसको, एक बार तो मीन्स दो बार होता है। नारियल को बगान फसल कहा जाता है। नारियल को बगान फसल। आलू का संबंध सोलेनेसी से है, सोलेनेसी कुल से। ब्रेस्का कंपेस्ट्रिस सरसों का वैज्ञानिक नाम है। मछलियों से संबंधित अध्ययन जो है वो एक्थियोलॉजी है, एक्थियोलॉजी। तितलियों का अध्ययन जो होता है वो लेपिटेरियोलॉजी होता है। कुत्ते का वैज्ञानिक नाम केनिस फेमिलिस होता है और कुत्ते में गुणसूत्रों की संख्या अठहत्तर होती है। तो आपका स्पीडी जो है ना वो पूरी तरह से कंप्लीट हो गया। ये लेसन छूट गया था, मीन्स साउंड का मिसमैच था, इसलिए मैंने दोबारा इसको कर दिया। तो अब आप उसका रिवीजन वीडियो देख लेना, पूरा आपका कंप्लीट हो जाएगा। और चैनल पे नए हो, अच्छा लग रहा है, कुछ सीख रहे हो, सब्सक्राइब भी कर लेना और शेयर भी कर लेना। पसंद नहीं आ रहा डिसलाइक भी कर सकते हो, पर कारण जरूर बताना ताकि वीडियो को इंप्रूव कर पाए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।